हे हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग? The political master में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Class 12 के Political Science का सेकेंड टर्म का जो है syllabus डिस्कस करने वाले दोस्तों, और हमारी सेकेंड टर्म को लेकर स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, कैसे हमें सेकेंड टर्म की तैयारी करनी है, इस पर भी हम थोड़ा सा चर्चा करेंगे, ताकि दोस्तों आप सभी लोग जो है अपनी स्ट्रेटजी बनाएँ और अपनी स्ट्रेटजी को फॉलो करें सेकेंड टर्म के लिए। जैसे कि सेकेंड टर्म वन जो है दोस्तों, सॉरी फर्स्ट टर्म जो समाप्त हो चुका है, तो अब दोस्तों हमें ज़्यादा समय तक आराम नहीं करना है या हम ज़्यादा बिल्कुल फ्री ना रहें, क्योंकि आप सभी को पता है कि सेकेंड टर्म में दिन हमें बहुत कम मिले, अगर देखा दो महीने का समय शेष है। ऐसे में हमें और हमारी स्ट्रेटजी ये होनी चाहिए कि हम सेकेंड टर्म की जो प्रिपरेशन जो है दोस्तों अभी से स्टार्ट करें, और, और वो जो प्रिपरेशन है दोस्तों स्टार्ट कहाँ से होगी, syllabus होगी। तो चलिए दोस्तों आज syllabus की बात करते हैं। तो आप सभी लोग जो है दोस्तों अपनी पाठ्य पुस्तक निकाल लें, नोटबुक निकाल लें, ताकि आप syllabus लिख सकें कि कौन सा चैप्टर हमें पढ़ना है, कौन सा नहीं पढ़ना है सेकेंड टर्म में। तो दोस्तों एक छोटी रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कर दीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब कर लिया है लेकिन बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारे चैनल के द्वारा जो भी अपडेट दोस्तों आप सभी को लेकर लाई जाए उसका नोटिफिकेशन बिना किसी बाधा के आप सभी तक आसानी से पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि सेकेंड टर्म में कौन-कौन से चैप्टर आने वाले हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि फर्स्ट टर्म जो है क्लियर हो चुका है, तो अब दोस्तों जो है हमें फर्स्ट टर्म की बात नहीं करनी, यानी फर्स्ट टर्म का ये सारे चैप्टर हो चुके हैं। अब हम बात करने वाले हैं हमारे सेकेंड टर्म में कौन-कौन से चैप्टर आने वाले हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों हमारी बुक नंबर वन। तो दोस्तों जो हमारी पाठ्य पुस्तक वन है समकालीन विश्व राजनीति, आप उसे निकालिए और चैप्टर पर टिक कर लीजिए कि कौन से चैप्टर आ रहा है। तो बुक नंबर वन की अगर हम बात करें दोस्तों, तो बुक नंबर वन से जो चैप्टर हमारा आ रहा है वो है दोस्तों चैप्टर नंबर, अ, शक्ति के नए केंद्र, यानी, अ, चैप्टर नंबर सेवन जो है शक्ति के नए केंद्र, न्यू सेंटर्स ऑफ पावर जो है ये आपका आ रहा है। ठीक है, चैप्टर नंबर सेवन सत्ता के नए केंद्र, और चैप्टर उसमें अगर हम बात करें दोस्तों जो हमारा पुस्तक उसमें ये चैप्टर नंबर थ्री है, तो सत्ता के केंद्र जो है, सत्ता के वैकल्पिक केंद्र ऐसे करके चैप्टर है, उस पर आप टिक लगा लीजिए। ये आठ नंबर की चैप्टर आएगा, यानी ये सेकेंड टर्म में आपका आ रहा है। सेकेंड चैप्टर जिस पर आपको टिक लगाना है वो दोस्तों चैप्टर नंबर फोर, यानी South Asia and the contemporary world, यानी दक्षिण एशिया और समकालीन विश्व जो है ये आपको पढ़ना है। तो ये भी आपके पेपर में सेकेंड टर्म में आने वाला है। इसमें कुछ जो चीज़ें हैं दोस्तों, जैसे हम पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका और मालदीव के जो संबंध हम इसमें पढ़ने हैं।
इसके बाद दोस्तों जो आपका चैप्टर नाइन है ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण, ये भी आ रहा है आपके सेकंड टर्म में, यानी जो फर्स्ट बुक है दोस्तों उसमें कौन कौन से चैप्टर आ रहे हैं, chapter number third, chapter number four and chapter number six, ये आपके सेकंड टर्म में आ रहे हैं। ठीक है, नंबर भी देख लीजिए दोस्तों, जो चैप्टर नंबर थर्ड है वो आठ नंबर का है, फिर जो चैप्टर नंबर फोर है वो आपका छः नंबर का है, फिर नाइन भी छः नंबर का है। इसी तरह दोस्तों जो हमारे पाठ्य पुस्तक दो है, यानी politics in in India since independence, यानी स्वतंत्र भारत में राजनीति, तो स्वतंत्र भारत में राजनीति का जो चैप्टर आ रहा है हमारे सेकेंड टर्म में वह दोस्तों चैप्टर नंबर दस, यानी भारत में दल और दलीय व्यवस्था। जी हाँ, भारत में दल और दलीय व्यवस्था, ये party and the party system in India, ठीक है, ये छः नंबर का आ रहा है। इसके अलावा दोस्तों जो हमारा चैप्टर आ रहा है, तो ये जो हमारा चैप्टर नंबर दस है दोस्तों, भारत में दल और दलीय व्यवस्था, इसमें हम कांग्रेस प्रणाली पढ़ेंगे, दो दलीय व्यवस्था पढ़ेंगे, एनडीए और यूपीए पढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है, और बहुदलीय गठबंधन व्यवस्था भी इसमें हम पढ़ेंगे। इसके बाद दोस्तों जो हमारा चैप्टर आ रहा है वो आ रहा है चैप्टर नंबर ग्यारह, जिसे हम कहते हैं डेमोक्रेटिक रिसोर्सेज, यानी लोकतांत्रिक पुनरुत्थान। तो लोकतांत्रिक पुनरुत्थान भी हमारा आ रहा है, और इस लोकतांत्रिक पुनरुत्थान में दोस्तों हमारे अलग से कौन कौन से टॉपिक ऐड किया गया इसमें जयप्रकाश नारायण, ठीक है दोस्तों, कौन कौन सा ऐड किया गया है, हमें जय प्रकाश नारायण पढ़ना है इस चैप्टर में, जयप्रकाश नारायण। हमें दोस्तों राम मनोहर लोहिया पढ़ना है, राम मनोहर लोहिया, ठीक है, याद रखना तो लिख लीजिए, राम मनोहर लोहिया और समाजवाद। इसके बाद दोस्तों हमें पढ़ना है पंडित दीनदयाल, जी हाँ, पंडित पंडित दीनदयाल, ये भी आपको लिख लेना दोस्तों, पंडित दीन दयाल उपाध्याय, पंडित दीनदयाल उपाध्याय और एकात्म मानववाद पढ़ना है। और इसमें हमें राष्ट्रीय आपातकाल पढ़ना है दोस्तों, ठीक है, राष्ट्रीय आपातकाल और लोकतांत्रिक लोग जो लोकतांत्रिक अभ्युत्थान है, वयस्क पिछड़े और युवाओं की भागीदारी, ये भी इस चैप्टर में पढ़ना है, यानी जो हमारा चैप्टर नंबर ग्यारह है इस टॉपिक को भी हमें इसमें देखना है। इसके बाद दोस्तों चैप्टर नंबर ट्वेल्व यानी भारतीय राजनीति और परिवर्तन और विकास, इसमें दोस्तों हम लोग एनडीए की पढ़ेंगे, NDA one, NDA two, NDA third, NDA fourth और यूपीए पढ़ेंगे, ठीक है, एनडीए वन पढ़ेंगे दोस्तों हम इसमें, NDA one two three fourth, इसके बाद यूपीए पढ़ेंगे दोस्तों, यूपीए वन, ठीक है, एन टू, ठीक है, ये सब हम दोस्तों पढ़ेंगे। तो ये दोस्तों जो है आपके सेकेंड टर्म के टोटल चैप्टर हैं और आप इसे दोस्तों अपने पाठ्य पुस्तक में नोट कर लीजिए, नोटबुक में नोट कर लीजिए और अपने स्टडी टेबल पर इसे चस्पा कर लीजिए, क्योंकि syllabus जो है दोस्तों हमारी तैयारी का एक बहुत बड़ा आधार होता है, या आप कह सकते हैं कि प्रमुख आधार है जो हमारा मेन जो चीज़ वो हमारा syllabus है। तो syllabus आपके पास होना चाहिए और क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग हमें तैयारी करनी है। और जैसे पता है कि दोस्तों फर्स्ट टर्म जो आपका गया है वो क्या था, एमसीक्यू बेस था। अब जो सेकंड टर्म जो सो आपका आने वाला है वो एमसीक्यू जो है होगा उसमें थोड़ा, और प्लस में दोस्तों आपका सब्जेक्टिव भी आएगा। तो ऐसे में अपना हमारा जो तैयारी का जो पर्सपेक्टिव है वो चेंज करना है हमें दोस्तों, जो है सब्जेक्टिव के आधार पर तैयारी करनी है और इसके लिए the political master दोस्तों आप सभी के लिए हमेशा तत्पर है। और Political science की अच्छी से अच्छी तैयारी करने के लिए दोस्तों आप सभी हमारे चैनल के साथ जुड़िए और thepoliticalmaster को सब्सक्राइब कीजिए। अगर हमारे से दोस्तों लाइव क्लास लेनी है, जुड़नी है तो हमें ज्वाइन कर सकते हैं आप दोस्तों। thepoliticalmaster को ज्वाइन कीजिए और वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे प्लीज़ लाइक कर दीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने सहपाठियों में भी शेयर कीजिए ताकि सभी बच्चे जो है syllabus को को देख लें और उसी अकॉर्डिंग जो है अपनी स्ट्रेटजी फॉलो करें, पढ़ाई करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आज की स्टूडेंट बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।